नमस्कार दोस्तों, आप सबका एक बार फिर से हमारे YouTube channel पर हार्दिक स्वागत। मैं आपका दोस्त विवेक गोगना। दोस्तों आज बात करेंगे मिथुन लगन वालों के लिए देवगुरु बृहस्पति के rashi parivartan की। देवगुरु बृहस्पति आपके चार्ट में सेवंथ शादी, व्यापार, पद प्राप्ति और टेंथ कर्म भाव के स्वामी होकर अभी आपके इलेवेंथ इच्छा पूर्ति आदि के भाव में गोचर कर रहे हैं। लेकिन 1 मई को देवगुरु बृहस्पति आपके चार्ट में ट्वेल्थ भाव, जहां वृषभ राशि है 2 नंबर, वहां वो प्रवेश कर जाएंगे। और ट्वेल्थ भाव जो है वो फॉरेन को इंडिकेट करता है, हॉस्पिटल को, खर्चों को, सेपरेशन को, मल्टीनेशनल कंपनीज को। सेवन्थ भाव शादी के भाव से ये भाव 6 बनता है, रोग, रिपु, ऋण। और टेंथ भाव जो कि कर्म का भाव है, वहाँ से ये भाव जो है ट्वेल्थ थर्ड भाव बनता है, यानी कि प्रोफेशन में हिम्मत, साहस और प्रयास और छोटी यात्राओं का भाव बनता है। इस चर्चा को आगे बढ़ाने से पहले एक बार फिर आप सब दोस्तों से, मित्रों से कहना चाहूँगा, खासकर उन दोस्तों से जो पहली बार हमारे इस YouTube channel पर आए हैं और इस वीडियो को देख रहे हैं, यदि आपने हमारा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया कर लीजिए, नोटिफिकेशन बेल का बटन दबाना ना भूलिए। जो भी वीडियो अपलोड करें यूट्यूब पर, चाहे वो vedic astrology से रिलेटेड हो या फिर केपी या कस्पल इंटरलिंक थ्योरी के केस स्टडी जो समय समय पर आप दोस्तों के लिए अपलोड करते रहते हैं, आप उन्हें मिस मत करिएगा दोस्तों। तो चलिए बात करते हैं मिथुन लगन वालों के लिए देवगुरु बृहस्पति के rashi parivartan की, जो कि आपके चार्ट में ट्वेल्थ भाव में होने जा रहा है। देवगुरु बृहस्पति के इस गोचर के प्रभाव से जो है आपका ट्वेल्थ भाव वो ज़्यादा प्रभावित होने जा रहा है, जिसके कारण आपके खर्चों में वृद्धि देखने को मिलेगी। ट्वेल्थ भाव मोक्ष प्राप्ति का है और गुरु जो है धर्म के कारक हैं, इसलिए आप इस दौरान धार्मिक और अच्छे कामों पर खर्च करेंगे। इससे आपको नेम फेम भी मिलेगा, आपका खर्च व्यर्थ की चीज़ों पर नहीं होगा, लेकिन इसके आपके ऊपर आर्थिक बोझ जो है वो अवश्य बढ़ सकता है, क्योंकि खर्चे बढ़ेंगे और बृहस्पति वृद्धि का कारक है, इसलिए खर्चों में बढ़ोतरी होना लाजमी है दोस्तों। हालांकि पॉजिटिव पक्ष की बात करें, देवगुरु बृहस्पति का गोचर आपको काम के सिलसिले में विदेश यात्रा कराने में भी सहायक हो सकता है। ट्वेल्थ भाव में गोचर करते हुए देवगुरु बृहस्पति की दृष्टि जो है आपके फोर्थ भाव, सिक्स भाव और एट्थ भाव पर भी रहेगी। फोर्थ भाव पर दृष्टि पड़ने से आप अपनी सुख प्राप्ति के लिए खर्च करेंगे। उन खर्चों को करने के बाद आपको संतुष्टि और सुख की प्राप्ति भी होगी। घरेलू खर्च में बढ़ोतरी होने के योग पूरे पूरे बन रहे हैं। यदि अभी आपकी माताजी की हेल्थ ठीक नहीं है तो इस गोचर के दौरान उनकी हेल्थ में सुधार देखने को मिलेगा। उनके अंदर भी धार्मिक प्रवृत्ति की बढ़ोतरी हो, घर में वे शुभ काम करेंगे, जिससे घर का माहौल भक्ति पूर्ण और धार्मिक हो सकता है। आप घर की आवश्यकताओं के ऊपर ध्यान देंगे, उनको पूरा करेंगे। इस गोचर के दौरान आप अपने घर को खरीदने या उसको रेनोवेट करने या कोई नया वाहन या किसी तरह की प्रॉपर्टी खरीदने पर भी खर्च कर सकते हैं। इसके साथ ही देवगुरु बृहस्पति की दृष्टि जो है दोस्तों आपके सिक्स्थ भाव पर भी रहेगी। यदि सिक्स भाव पर दृष्टि की बात करें तो सिक्स भाव रोग, रिपु, ऋण आदि का है और विवाद का है, वाद विवाद। बृहस्पति की फोर्थ और सिक्स इन दोनों भावों पर दृष्टि होने से इस बात के संकेत जरूर मिल रहे हैं कि 1 मई के बाद आप किसी प्रॉपर्टी के चलते किसी कानूनी विवाद या मुकदमेबाजी में भी फंस सकते हैं। इसलिए दोस्तों किसी भी तरह की कोई प्रॉपर्टी आपने खरीदनी हो, पैसा इन्वेस्ट करना हो तो बहुत समझदारी के साथ, पूरी जांच पड़ताल के साथ ही आपको आगे बढ़ना होगा। ट्वेल्थ भाव सेवन्थ भाव से सिक्स होने से शादीशुदा जीवन में भी उतार चढ़ाव देखने को मिल सकता है। इसके अलावा देवगुरु बृहस्पति की जो है एट्थ भाव पर दृष्टि रहेगी। आपके अंदर धार्मिक गतिविधियों और astrology जैसे सब्जेक्ट में आपका इंटरेस्ट जो है दोस्तों बढ़ेगा। आपके अष्टम भाव पर देवगुरु बृहस्पति की दृष्टि आपके जीवन में जो है सडननेस जो है उस इन सब चीज़ों को बढ़ा सकती है। अचानक से कुछ भी घटना हो सकती है, जैसे कि एट्थ भाव पैतृक संपत्ति भी देखते हैं, अचानक से आपको पैतृक संपत्ति का जो है लाभ हो सकता है। किसी भी तरह का सीक्रेट सोर्सेज से आपको लाभ हो सकते हैं। किसी तरह का आपको गिफ्ट जो है वो इस दौरान मिल सकते हैं। पीएचडी या सीक्रेट साइंस से जुड़े स्टूडेंट के लिए गोचर बेहद शुभ फलदायी होगा और इस दौरान आपको अच्छी सफलता मिल सकती है। दोस्तों इन सब बातों के अलावा वृषभ राशि में गोचर करते हुए देवगुरु जो बृहस्पति हैं वो तीन नक्षत्रों की यात्रा करेंगे। इनमें पहला नक्षत्र सूर्य, दूसरा चंद्र, तीसरा मंगल है। 1 मई को वृषभ राशि में प्रवेश करते ही सबसे पहले देवगुरु बृहस्पति सूर्य के नक्षत्र की यात्रा करेंगे। सूर्य आपके चार्ट में थर्ड भाव का स्वामी है, जो कि फोर्थ भाव से ट्वेल्थ भाव होने से और गुरु द्वारा ट्वेल्थ भाव में गोचर करने से नौकरी या नौकरी में ट्रांसफर के रूप में यात्रा का योग बन सकता है या किसी कानूनी विवाद के चलते भी यात्रा हो सकती है। जो भी आपके सीक्रेट रिलेशन होंगे उनमें आपको दिक्कतों का सामना करना पड़ेगा, या जो भी आप सीक्रेट प्लानिंग बनाएंगे, चाहे वो व्यापार को लेकर हो या फिर नौकरी को लेकर हो, किसी भी तरह के कॉन्ट्रैक्ट हो या शादी, उन सब में आपको असफलता मिल सकती है। यानी आपकी किसी भी तरह की सीक्रेट जो प्लानिंग है वो फुलफिल नहीं होगी, फेल हो सकती है। सूर्य के बाद गुरु चंद्र के नक्षत्र की यात्रा करेंगे। चंद्र आपके चार्ट में सेकंड धन भाव के स्वामी हैं। आर्थिक दृष्टिकोण से गुरु का चंद्र के नक्षत्र पर गोचर अच्छा रहेगा। इस दौरान आपको पुराने किए हुए इन्वेस्टमेंट से लाभ होगा। व्यापार और नौकरी में अच्छी सफलता मिलेगी। लेकिन इसी दौरान 9 अक्टूबर से देवगुरु बृहस्पति जो है दोस्तों वक्री हो जाएंगे और इस दौरान आपको अपनी हेल्थ का खास ध्यान रखने की आवश्यकता पड़ेगी, क्योंकि ये गोचर हेल्थ समस्याओं को जन्म दे सकता है। आखिर में गुरु मंगल के नक्षत्र पर जाएंगे और मंगल आपके चार्ट में दो अकारक, क्योंकि भावों का स्वामी है, सिक्स और इलेवेंथ भाव। गुरु का ये गोचर आर्थिक रूप से तो अच्छा रहेगा। आप व्यापार में हो या नौकरी में हो, इस दौरान अच्छा खासा आपको आर्थिक लाभ देकर जाएगा गुरु देखवा ये गोचर जो मंगल के नक्षत्र पर रहेगा। नौकरी में हो तो प्रमोशन मिल सकती है, सैलरी बढ़ सकती है। यदि अच्छी जॉब की तलाश में होंगे तो आपको अच्छी जॉब मिल सकती है, खासकर विदेश से संबंधित मिल सकती है। यदि कोई कोर्ट मैटर चल रहा है तो उसमें भी आपको सफलता मिल सकती है। लेकिन शादीशुदा जीवन हो या फिर लव लाइफ, उसमें आपको दिक्कतों का सामना करना पड़ेगा। यदि शादीशुदा जीवन में परेशानियां ज़्यादा चल रही होंगी तो नौबत जो है डिवोर्स तक भी पहुंच जाएगी। और यदि किसी तरह के लव रिलेशन का कोई एंगल चल रहा है तो उसमें ब्रेकअप का सामना भी आपको करना पड़ेगा, क्योंकि मंगल सिक्स भाव का स्वामी है और गुरु खुद ट्वेल्थ भाव में गोचर कर रहे होंगे। कुल मिलाकर आर्थिक दृष्टिकोण से गुरु का वृषभ राशि में गोचर मिथुन लग्न वालों के लिए अच्छा रहेगा, लेकिन शादीशुदा जीवन हो या फिर लव रिलेशन का कोई एंगल हो, उनमें आपको असफलता का मुंह देखना पड़ सकता है दोस्तों। तो दोस्तों ये थी एक छोटी सी चर्चा मिथुन लग्न वालों के लिए देवगुरु बृहस्पति का rashi parivartan की। चर्चा अच्छी लगी तो प्लीज़ वीडियो को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए, कमेंट बॉक्स खुला है, आप अपना जो विचार है वहाँ रख सकते हैं। और जल्दी मिलते हैं एक नई जानकारी के साथ, तब तक के लिए दोस्तों नमस्कार।